हाँ दोस्तों, बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं आप। इस समय से हमारा मतलब जब हम वीडियो बना रहे हैं या आप वीडियो देख रहे हैं, कदापि नहीं। इस समय से हमारा मतलब है फसल की शुरुआती अवस्था या जब हमारी फसल की वेजिटेटिव ग्रोथ चल रही हो, तो उस समय हमें Coragen के इस्तेमाल से बचना चाहिए। और दोस्तों, हमें Coragen का इस्तेमाल किस समय करना चाहिए, कौन-कौन सी फसलों पर करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, इसके बारे में बताएंगे। और शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि वीडियो को कर लीजिए लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो दोस्तों, जब हमारी फसल की शुरुआती अवस्था होती है तो उस समय हमारी फसल में Coragen की ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है और ज़्यादा जो आवश्यक होती है वो होती है बाद में। यदि हम पहली अवस्था में ही इसका प्रयोग कर लेते हैं और जब हमें दोबारा आवश्यकता होती है, जब हम दोबारा प्रयोग करते हैं तो Coragen दोबारा काम पूरा नहीं करती है, जिससे हमें हानि उठानी पड़ती है। तो दोस्तों, हम इसके बारे में पहले चर्चा करेंगे गन्ने के बारे में और उसके बाद बात करेंगे सब्जियां और दूसरी फसलों के बारे में। दोस्तों, जब हमारी फसल की बुवाई यानी कि गन्ने की बुवाई अक्टूबर में होती है या फरवरी में होती है, तो उस समय के गन्ने में हमें प्रयोग करनी है अप्रैल की लास्ट में, क्योंकि दोस्तों इस समय ही हमारी जो गन्ने में विभिन्न प्रकार के कीट लगते हैं, जैसे कि आपके गन्ने में लगता है कंसुआ, सूट बोरर और बाद में लगता है टॉप बोरर। और इस समय हम प्रयोग कर लेते हैं तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई तक ये हमारे गन्ने में पूरा कंट्रोल रखती है और कीटों से बचाव रखती है और Coragen का जो हमें इस्तेमाल है दोबारा नहीं करना पड़ता है। इसके बाद बात करते हैं हम मात्रा की और प्रयोग के तरीके की। तो दोस्तों, प्रति एकड़ के हिसाब से 150 ग्राम Coragen लेकर 400 लीटर पानी में घोलकर प्रति एकड़ के हिसाब से पौधों की जड़ों में ड्रिंचिंग करनी चाहिए। यही एक अच्छा तरीका है, हमें इसका प्रयोग पत्तियों पर नहीं करना चाहिए। और दोस्तों, अब बात करते हैं मिर्च, बैगन, टमाटर जैसी दूसरी फसलों के बारे में। तो दोस्तों, इन फसलों में हमें जो प्रयोग करना है वो शुरुआती अवस्था में नहीं करना है। जब हमारे फसल पर फूल और फल बनने लगे उस समय करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यदि हम शुरुआती अवस्था में इसका प्रयोग कर लेते हैं तब हमें कीटों से तो बचाव मिलता है, लेकिन जब दोबारा फल आने पर हम इसका प्रयोग करते हैं तो हमें पूरे रिजल्ट नहीं मिलते हैं, तो हमें फिर दूसरी दवाओं पर निर्भर रहना पड़ता है। और दोस्तों, इस समय हम प्रयोग करना चाहिए जब हमारी फसल में छोटे-छोटे फल बन रहे हों और फूल बन रहे हों, तो हम इसका इस्तेमाल करते हैं। आप सभी जानते हैं इसका जो रिजल्ट है वो लंबे समय तक मिलते हैं और हमारी फसल पूर्णतः सुरक्षित रहती है कीटों से और उसकी क्वालिटी भी अच्छी होती है। और दोस्तों, यदि आवश्यकता पड़े तो हमें दूसरी दवाई का इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे बायर की फेम है, टाटा की टाकुमी है, इन दवाओं का हमें इस्तेमाल करना चाहिए। यदि हम ऐसा करते हैं तो हमें पूरे रिजल्ट मिलते हैं और इससे हमारी क्वालिटी भी अच्छी होती है। और दोस्तों, हमें सब्जियों में और दूसरी फसलों में जो इसकी मात्रा है वो साठ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से 200 लीटर पानी में घोलकर अच्छी प्रकार स्प्रे करना चाहिए। यदि हम ऐसा करते हैं तो हमारी फसल विभिन्न प्रकार के कीटों से तो बची ही रहती है और उसकी क्वालिटी भी शानदार मिलती है और उत्पादन अच्छा मिलने से हमारी आमदनी बढ़ती है। तो दोस्तों, इसी के साथ इस वीडियो करते हैं समाप्त। नमस्कार।